नमस्कार श्रोताओं, आज मैं जो बाबा जी की मॉर्निंग में वीडियो आई है आ, बहुत सी प्रतिक्रियाएँ उस पर आ रही हैं, बहुत से कमेंट्स आ रहे हैं। आ, पहली बात तो ये है कि आप इस वीडियो को पूरा सुनें, मेरी रिक्वेस्ट है आप इस वीडियो को पूरा अंत तक सुनें ताकि आपको इस वीडियो के बारे में पूरा पता लग सके। बहुत छोटी सी वीडियो है, बिल्कुल पाँच छः मिनट की वीडियो ये बनेगी और आप इस वीडियो को पूरा सुनें ताकि आपको पता लग सके कि एक्चुअल में उस वीडियो का मतलब क्या था और आगे के लिए हमारे लिए क्या निर्देश हैं। तो जो मॉर्निंग में बाबा जी की वीडियो आई थी जिसमें ये टाइटल था कि अब भोले बाबा ने बोला है कि तुम्हारा काम यहाँ से ख़त्म हो गया है, तुम वापस आ जाओ। तो पहले तो ये बात है कि इससे शरीर का कुछ लेना देना नहीं है। हम जिस लेवल पे बैठे होते हैं हम उसी की बातें करते हैं। अब हम भी देह में बैठे हुए हैं तो हम देह की बातें ही करेंगे। तो बाबा जी का मतलब देह से नहीं था, उनका मतलब क्या था कि भोले बाबा ने ये कहा है कि आपने जो ज्ञान देना था, जो हम चाहते थे कि आप लोगों को ज्ञान दीजिए, तो वो आपने लगभग लगभग पूरा कर दिया है। अब आप अपने अंतर्मगन ही रहा करिए, आपको समाधि में रहा करिए, अंतर्मुखी होके रहा करिए। क्योंकि जब ये पहले भी बाबा जी ऐसे ही रहते थे और जब ये काम शुरू किया तो इतनी इतनी बड़ी वीडियोस रिकॉर्डिंग करते थे, फिर लोगों के मैसेजेस बहुत आते हैं। हमने आज तक इतने फ़ोन कर दिए, इतनी सॉरी हमने आज तक इतनी वीडियोस में बोल दिया, मैंने बोल दिया, बाबा जी ने भी कई वीडियोस में बोला है कि अगर मैं आपको एक बार आपकी कॉल नहीं उठा रहा हूँ तो आप उसको या तो मैसेज कर दें, आपको बुरा मतलब मनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पता भी नहीं लगता और उनका ध्यान कहीं और है तो बिल्कुल ही पता नहीं लगता। तो अभी भी हमारे पास बहुत लोगों के फ़ोन आ रहे हैं, बहुत से लोगों के। तो मैं आपको पहले तो ये क्लियर कर दूं कि उनकी वीडियो का मतलब कोई शरीर से नहीं था। हमें ऐसी ही वीडियोस आती रहेंगी, हम उनकी वीडियोस रोज़ आपके पास लेके आते रहेंगे। जो आपके दिमाग पे वीडियो देख के बोझ हुआ है या आप टेंशन में आए हो तो आपको उसको वो बिल्कुल व्यर्थ है, उसका कोई मतलब नहीं है। उनका मतलब सिर्फ ये था कि जो उनके हिसाब से उनको बोलना चाहिए था वो बोल रहे हैं। बट बाबा जी आज भी आने वाले टाइम में भी रोज़ सत्संग करते रहेंगे हो। पर एक बात और है कि जब अब वो अपना मोस्टली टाइम आत्मसात होके ही बिताया करेंगे तो अगर कोई कॉल कर रहा है तो पहले तो वो कॉल ना करे। अगर वो कर रहा है और फ़ोन नहीं आगे से पिक हो रहा है तो आप लगातार नौ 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 दस दस कॉल्स मत किया करिए, क्योंकि अगर आप दस दस ग्यारह ग्यारह कॉल करोगे तो हमारे पास एक ही ऑप्शन रह जाता है कि उस नंबर को ब्लॉक कर दिया जाए, चाहे वो कोई भी हो, हमें नहीं पता वो कौन है, क्योंकि वो अगर तो उन्होंने फ़ोन उठाना है वो उठा लेंगे, अगर नहीं उठाना तो आप कॉल मत कीजिए। आप एक व्हाट्सएप पे मैसेज छोड़ दिया करें अगर कोई आपका काम बहुत ज़रूरी है तो। आपको कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, आप बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइए। ऐस उनका उनका मतलब ये नहीं था कि शरीर त्यागने का, उतना मतलब यही था कि अब चीज़ें पूरी हो चुकी हैं तो मैं फिर से अपने आनंद में जाऊं। और ऐसा नहीं है कि हमारे पास वीडियोस नहीं आएंगी, वीडियोस आपके पास रोज़ जैसे आती हैं वैसे आती रहेंगी। हम रोज़ आपके लिए दो वीडियोस लेके आते हैं, एक मॉर्निंग में एक इवनिंग में, तो वीडियोस ऐसे ही आती रहेंगी, आपको बिल्कुल किसी दिमाग पे बोझ रखने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात, अब ये मैंने क्लियर कर दी है। दूसरी बात ये है कि मैंने आपसे पहले भी एक रिक्वेस्ट की थी कि आप वीडियोस को शेयर, लाइक, कमेंट और पूरा सुनें। मैं जब वीडियो में बोलता हूँ तब तो लोग बहुत ध्यान रखते हैं, लाइक भी करते हैं, कमेंट भी करते हैं, बट जैसे ही एक आधा हफ्ता आगे बीत जाता है तो मैं देखता हूँ कि वैसे ही मतलब स्टैटिस्टिक्स आने लगे हैं। तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ, क्योंकि देखो हमारे पास यूट्यूब में आगे विजिबिलिटी के लिए अगर हम किसी लोगों को अपनी वीडियो दिखाना चाहते हैं तो हमारे पास दो ही ऑप्शन है, या हम ऐड लगाएं या यूट्यूब खुद हमारी वीडियो को रिकमेंड करे। हम ऐड लगाएंगे नहीं, रिकमेंड कैसे होगी जब यूट्यूब ये देखेगा कि जो लोग अभी देख रहे हैं इस वीडियो को वो कितने एंगेज हो रहे हैं वीडियो के साथ। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है बाबा जी की, जब भी वीडियो आए आपके यूट्यूब चैनल, आपकी ऐप पे, तो आप उसको ज़रूर देखें, थोड़ा सा देख लें अगर आपके पास टाइम नहीं है, अगर टाइम है तो पूरा देखें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर आप जितने भी लोगों को करना चाहते हैं आप उतने लोगों को कीजिए। तो मैं फिर से वो बात बोलूँगा कि आप सुबह की वीडियो को देखकर परेशान ना होइए, उसका मतलब वो नहीं था जो आप समझ रहे हो, ये बाबा जी ने हमें क्लियर किया है।
मैं आपको बता रहा हूँ, ये बाबा जी ने खुद क्लियर किया है, ऐसी कोई बात नहीं है। वीडियो आपके पास आती रहेंगी, रोज़ दो वीडियोज़ आती रहेंगी, आपके प्रश्न को सुना जाएगा। अगर आप कॉल कर रहे हो, पहली बात आप कॉल मत करें, अगर कर रहे हो तो सिर्फ एक कॉल कर दें, नहीं तो हमें नहीं पता वो कौन है दूसरी साइड पे, तो हमें ब्लॉक करना पड़ेगा वो नंबर। तो आपसे रिक्वेस्ट है, आप मैसेज कर दो। तो मैं इसीलिए आज आपके सामने ऑनलाइन आया था, अभी आपके साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद।